जय हिन जय भारत पंदे मातरम दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे CRP of Tradesman कोबलर की जॉब प्रोफाइल के पारे में कोबलर की ट्रेड टेस्ट में क्या-क्या सवाल पूछे जाते हैं duty कैसे होती है, salary कितनी मिलती है, promotion कैसे होता है family रखने के लिए मोका मिलता है या नहीं मिलता है इस जैसे कई सारे सवालों के जवाब लेके इस वीडियो में आया हूँ तो दोस्तों, जैहिन, मैं गैनिश्वर गाइवर्ट कमांडू and physical trainer Welcome to my YouTube चैनल अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करे and bell notification को जरूर आन करें दोस्तों जिससे भविश्य में आपको इसी तरह की informative जानकारी समय समय पर मिलती रहे दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें और आपने दोस्तों के साथ में शेर जरूर करें दोस्तों तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ट्रेट टेस्ट में क्या-क्या सवाल पूछे जाते हैं दोस्तों जैसे ही आपका ट्रेट टेस्ट लिए आपको आप जाओगे तो ट्रेट टेस्ट में दोस्तों आपके चमड़े के बारे में पूछा जाएगा ठीके चमड़ा को कौन कौन सा कैसे कैसे चमड़ा होता है ठीके जूता जूते के बारे में पूछा जाएगा जूता कैस सिलाई करते हैं उसके बारे में पूछा जाएगा जूता कैसे नया बनाते हैं ठीके कौन सा चमड़ा कहा लगाने से अच्छा पॉलिश लगाने से कौन सा चमड़ा जाता चमकता है ठीके पॉलिश कैसे करेंगे ठीके उसके बारे में पूछा जाता है तो कुन सी पॉलिश सबसेते दोस्तों आपका वही डूटि जूरते को रेपिर करना ठीक है जूता नए बनाना ठीक है यहीं आपकी डूटि होती है प्रेओर जुआके दोस्तों जो आपका शॉक होता है वहाँ पर जैसे सुबर और शॉबर को खोल दिया शॉब को फोल शॉबर के पास अब बाद में वाको नाई है night duty मतलब रात को दुगंटा या और like mobile और राइपल के साथ में वह को करनी पड़ी थी आपको जूता बनाना के लिए बोल दिया है तुधा बनाने पड़ाइगा चीलाई करना पड़ेगा जो भी है वो काम आपको करना पड़ेगा ठीक है दोस्तों अभी बात करते है कि सेलेरी के बारे में कई सारे लड़के बोल रहे थे कि सर आमें जो ट्रेट्समेन को जीडी के जवान से सेलेरी कम मिलती है दोस्तों नहीं बिल्कुल नहीं क्योंकि जो जीडी के जव रही आपको salary मिलती है ठीक है अभी बात करते हैं कि promotion के बारे में दोस्तों आपका departmentally promotion होगा ठीक है लेकिन आप departmentally test exam नहीं दे सकते ठीक है तो और अगर आपको आपके पास में education है आप अच्छे पड़े लिखे हो तो आप बहार से exam दे सकते है ठीक है अवलदार की exam आती है ठ अच्छे से अस्टेर कमांडन की भी exam निकल दिये तो आप बहार से exam दे सकते है ठीक है लेकिन आपको जो departmentally exam होती है उसमें आप सम्मिलित नहीं हो सकते है ठीक है ओ मतलब आपको departmentally promotion मिलेगा लेकिन जो departmentally exam आती है LDC की उसमें आप भाग नहीं दे सकते है ठीक है दोस्तों अभी बात करते हें कि आपका posting क्या कहा होगा दोस्तो ज्यदा तर posting जो होता है आपकी GC में RTC में Krpup जहां पर जहां भी है आपका वहां को तोटल आपको 75 दिन की चुट्टी मिलती है आपको केंटिंग की सुवीदा मी मिलेगी जो ऑस्पिटल की फैसिलिटी भी मिलेगी ठीक है अस्पिटल का जो फैसिलिटी मिलता है वो भी आपको मिलेगा ठीक है अभी कई सारे लड़के बोल रहे थे कि सर ट्रेट्समेन को फैमि मुका मिलेगा तो यह नहीं है कि आपको फैमली रखने के लिए मुका नहीं मिलेगा तो अगर आपके पास पढ़े लिखिया अच्छे हो तो आप बाहर भी मतलब बाहर से एक्जाम देखे आप बाहर जो है अवलदार बन सकते हैं अगर क्या बोलते हैं सब इंस्पेक्टर भी बन सकते हैं तो दोस्तों मेरे पुरानी वडालियन में जो एक पर ट्री विंस्पेक्टर बन गया है अगर आपके पास है कोई जोब नहीं है तो अभी ये जोब, मतलब ूअने से कुछ था होना है लेकिन अगर आपके पास है अच्छा है तो आप बहर से जोब के लिए अब्ला आपकर है ठीक है बाहर से आप exam देखे आगे बढ़ सकते हैं ठीक है अगर आपके पास में मतलब अच्छी education है आपके पास में कोई job नहीं है तो आपके लिए यह job ठीक है दोस्तों ठीक है लेकिन अगर आपके पास में अच्छी education है और आप आगे बढ़ना चाते है तो आप बाहर से exam देते हैं रहिएगा पढ़ाई करने के लिए बहुत मौका मिलेगा दोस्तों ठीक है अभी और आपके मन में कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट्स वरक्स में जाके मेरे को कमेंट्स कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में शेर जरूर करें दोस्तों जय हिन जय भारत